96। जी अस्सलाम वालेकुम, लेक्चर 96 स्टार्ट करें, लाइटें बंद करो। अच्छा जी, रिटर्न असेसमेंट अपील्स के चैप्टर की थ्योरी निकाल लें, पास पेपर्स। अच्छा, हम वो कल सवाल कर रहे थे क्वेश्चन नंबर 15, जिसमें हमने ये देखा था कि अगर हमारा ईयर एंड, भाई नोटिस कब आया है? नोटिस आया है 2010 में। 2010 में किस महीने में? मार्च में। तो वैसे अगर पेपर में सवाल आ जाए कि कमिश्नर किसी बंदे से पिछले सालों की रिटर्न मांगे तो क्या एज्यूम करना चाहिए? ये पिछले 5 सालों से मुसलसल रिटर्न नहीं बना रहा होगा या शायद आता जाता रहता होगा? आता जाता रहता होगा। तो 10 में खड़े होके 6 और 3 की रिटर्न मांगी है, तो 3 की रिटर्न मांगना इनवैलिड है और 6 की रिटर्न मांगना वैलिड है, क्योंकि 1 2 3 4 5, 5 साल पिछले ये बनते हैं। और अगली बात ये लिख के आएंगे, in normal circumstances commissioner should have allowed at least 30 periods, 30 months, 30 days, कम से कम उसे 30 डेज देने चाहिए। However, however in this case, uh, uh, commissioner is still justified for demanding in 20 days because shorter time may be given. वहां लिखा हुआ था लॉन्गर और शॉर्टर टाइम 30 डेज से, ये भी लिख सकते हैं। तो कमिश्नर जस्टिफाइड है? No, commissioner is not justified in issuing the notice regarding tax year 2003. However, he is justified in, uh, issuing the notice regarding tax year 2006. लेकिन पहले लॉ की प्रोविजन लिख के आएंगे कि where a person has not furnished a return, commissioner may demand a return, uh, uh, for a period for, for last 5 completed tax years. अच्छा, अगर समी डेडलाइन पूरी नहीं कर पाता, एक्सटेंशन मिल सकती है उसे? तो एक्सटेंशन में फिर अब 7 नंबर है टोटल, अगर 3-4 नंबर ऊपर वाले के हैं तो फिर नीचे वाले के 7 नंबर में आप ये लिखाइएगा कि एक्सटेंशन मिल सकती है, ज़्यादा तफसील में ना जाइएगा। एक्सटेंशन में पॉइंट्स ज़्यादा हैं, 15 दिन की एक्सटेंशन इसको दे दें आप, 15 दिन वाली बात भी लिखाइएगा और आगे फिर रीजंस भी लिखाइएगा कि 3 रीजंस की वजह से एक्सटेंशन मिल सकती है। लेकिन मेरे ख्याल से 7 नंबर हैं, इतना ज़्यादा उसमें जाने की ज़रूरत नहीं कि अगर वो कमिश्नर के पास जाए और कमिश्नर एक्सटेंशन ना दे तो फिर वो चीफ कमिश्नर के पास चला जाए, इतनी तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है। उसे कहते हैं एक्सटेंशन ड्यू डेट से पहले तुम ले सकते हो, 3 सूरतों में तुम एक्सटेंशन ले सकते हो, सेक्शन 119, और इसके बाद जो है एक्सटेंशन लेने के लिए तुम्हें 15 दिन की एक्सटेंशन मिल सकती है। वो भी लिखना और डिफॉल्ट सरचार्ज पे करना पड़ेगा तो वो भी लिख सकते हैं। ओके ठीक है, ओवर।
ये क्वेश्चन 17 आसान है। Normal tax year, special tax year, return किसने जमा करानी है और 12 महीने से कम की रिटर्न किसने जमा करानी है। ये ट्राई कर लीजिएगा यार। आज क्वेश्चन 18, कंपनी ने कब रिटर्न जमा करानी है, ये किए थे कल, तीन चार न्यूमेरिकल तो किए थे मेरे ख्याल से, ये हो जाएंगे कि ये तारीख है तो फिर कंपनी ने कब रिटर्न जमा करानी है। ये 18 ट्राई कर लीजिएगा, इसमें कोई मसला नहीं आएगा इंशाल्लाह। 18 हो गया, उसके बाद 25, 26, यार ये वो बंदे बताने हैं who are granted immunity from filing the return, तो ये पता है ना, ये 26 भी हो जाएगा आपका। और इसके बाद ये किसी ने टाइम निकाल के वेल्थ स्टेटमेंट बना लीजिएगा, बनानी है तो क्वेश्चन 28 में एक रिवीजन हो जाएगी। क्वेश्चन 28 की वेल्थ स्टेटमेंट फिलहाल कोई ज़रूरत नहीं इतनी, लेकिन किसी ने टाइम निकाल के बना लीजिएगा। अच्छा यार ये भी कर लीजिएगा, किसने रिटर्न किस दिन जमा करवानी है, 31 भी हो जाएगा आपका। ठीक है, डन। तो अब ये इन सवालों में कोई मसला आया तो कल आपने बताना है। अच्छा, लॉसेस का चैप्टर, फॉरेन लॉसेस की थ्योरी पढ़ें। अगले सफ़े पे आए, details of Mister Yasir foreign source income and expenses for tax year 2016 are as follows. इसकी ग्रॉस इनकम आ रही है, यानी सेल और खर्चे आ रहे हैं। तो बिजनेस की सेल कितनी है? 50। ये किस मुल्क में कमाया है? फॉरेन। अदर सोर्स भी फॉरेन। ग्रॉस इनकम कितनी है? 50। खर्चे कितने हैं? 70 और 40। अब अगर सोल्यूशन देखे बगैर आप मुझे बताएं तो इसमें क्या आ रहा है? लॉस। इसमें क्या आ रहा है? गेन। और भाईजान मैंने कहा था आपने क्या करना है, आपने जो है वो न्यूमेरिकल सॉल्व करते हुए आपने इनकम्स ऊपर फेंक देनी है, इनकम्स ऊपर फेंक देनी है और लॉसेस, क्योंकि इनमें कोई आपस में सेट ऑफ का तसव्वुर करंट ईयर में हर फॉरेन लॉस कैरी, ये मैंने हेड्स पढ़े बगैर ही आपको कह दिया, इनकम ऊपर फेंक दें 10 की और लॉसेस नीचे फेंक दें। देख लें, इनकम ऊपर फेंक दी और लॉसेस नीचे फेंक दिए। डन। अच्छा, लेकिन ये, अ, जो है ना, ये असल में पता क्या कराना चाह रहा था, ये असल में पहले ना 20 की फिगर मिसिंग थी, ये निकलवाना चाह रहा था, लॉस मिसिंग था, और इधर क्या मिसिंग था बोलें, प्रॉफिट, तो ये फिगर निकलवाना चाह रहा था। ये जरा पॉइंट वन पढ़ें, क्या पॉइंट वन हमने कवर कर ली है। खर्चे in deriving income under a head of income shall be deducted only against that income.
ये देखें, खर्चे deriving in income shall be deducted only against that income. तो ये तो बताने की जरूरत नहीं थी, ऐसे टाइम जाया किया इसने हमारा, मैंने भी आपका टाइम जाया किया नीचे वाली एग्जांपल करवा के। तो किस, किस हेड का खर्चा किस हेड से माइनस करेंगे? जिस हेड का खर्चा होगा उसी हेड से माइनस करेंगे। और अगर खर्चे बढ़ जाएं इनकम से, देख, देखिए, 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 और अगर खर्चे बढ़ जाएं इनकम से तो, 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 तो the foreign loss shall only be carry forward. ये सिर्फ कैरी फॉरवर्ड हो सकता है, ये करंट ईयर में किसी और हेड में से माइनस। याद है, याद है कल वाली बात? ये हर फॉरेन लॉस किसी भी फॉरेन लॉस के प्रॉफिट में से माइनस, हर फॉरेन लॉस क्या होगा? कैरी फॉरवर्ड होगा, अगले साल जाके सेम हेड में से माइनस होगा। The foreign loss shall be carried forward. Only का क्या मतलब है? असल में ना करंट ईयर में माइनस करने को कहते हैं सेट ऑफ, और फिर आगे लेके जाने को कहते हैं कैरी फॉरवर्ड। तो no concept of set off, यहां ना सेट ऑफ का कॉन्सेप्ट नहीं है इस सेक्शन में। No concept of set off in current year. Current year का लफ्ज सेट ऑफ के लिए है, तो करंट ईयर में सेट ऑफ का कोई तसव्वुर नहीं है। फिर करें क्या यार, करंट ईयर में माइनस ना हो सके, and will be adjusted against future income and up to 6 tax years following the year in which the loss was occurred, and the loss of पुराना साल shall be set off first. अच्छा, अगली चीज मुझे ये बताएं, क्या खर्चे पोर्शन करने के लिए, खर्चे पोर्शन करने का न्यूमेरिकल मैंने कराना है, इसको न्यूमेरिकली अभी डिस्कस मेरे से ना कीजिएगा। क्या खर्चे पोर्शन करने के लिए स्पेकुलेशन और नॉन स्पेकुलेशन बिजनेसेस को अलग-अलग समझें या उनको इकट्ठा समझ लें? खर्चे पोर्शन करने के लिए अलग-अलग समझें, और खर्चे पोर्शन करने के लिए बाहर की दुकान और पाकिस्तान की दुकान को एक ही दुकान समझें या अलग-अलग समझें? चैप्टर 4 में हमने सवाल किया था अपोर्शनमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर्स का, जब आपकी तीसरी चौथी क्लास थी उस दिन हमने सवाल किया था, तो एडवर्टाइजमेंट को पोर्शन किया था हमने। तो खर्चे पोर्शन करने के लिए स्पेकुलेशन नॉन स्पेकुलेशन बिल्कुल अलग हेड है। खर्चे पोर्शन करने के लिए पाकिस्तान की दुकान और बाहर की दुकान बिल्कुल अलग हेड है। For apportionment of deductions speculation business is a and foreign income and Pakistan income shall be a. अब खर्चे पोर्शन करने के लिए कैपिटल गेन और बिजनेस भी तो सेपरेट है, लेकिन उसने बताया इसलिए नहीं कि वो हर बच्चे को ही पता है। खर्चे पोर्शन करने के लिए तो प्रॉपर्टी और बिजनेस भी अलग-अलग है, लेकिन बताया उसने इसलिए नहीं कि ये तो हर बंदे को पता है। खर्चे पोर्शन करने के लिए बिजनेस स्पेकुलेशन नॉन स्पेकुलेशन अलग-अलग है या नहीं, ये हर बंदे को नहीं पता। ये कुछ लोग कह सकते हैं यार बिजनेस ही तो है, इसलिए ये बताना पड़ा।
खर्चे पोर्शन करने के लिए पाकिस्तान की दुकान बाहर की दुकान का कोई ताल्लुक नहीं है, बिल्कुल ये बताना पड़ेगा, वरना लोगों ने समझना था एक दुकान पाकिस्तान में एक दुकान बाहर है, सारी एक ही दुकानें हैं। तो खर्चे पोर्शन करने के लिए दो एहतियातें बता दें, इसका न्यूमेरिकल मैं करवाऊंगा, बस इस वक्त एहतियात बता दें। स्पेकुलेशन नॉन स्पेकुलेशन को अलग अलग समझो और पाकिस्तान और फॉरेन को अलग अलग समझो, बस। So that was all about foreign losses. 59A। एक बार पेपर में सवाल आ गया था डिफाइन फॉरेन लॉस। और भाईजान एक बार याद रखिएगा कि टैक्स के पेपर में कोई भी चीज़ जो है वो आउट ऑफ सिलेबस नहीं आ सकती। अब डिफाइन फॉरेन लॉस क्या है? If expense exceed foreign income it is called as loss. अगर एक्सपेंस बढ़ जाए इनकम कम हो जाए ये लॉस है। तो क्या डिफाइन फॉरेन लॉस क्या चीज़ है? कुछ भी नहीं है। तो जो कुछ भी है इसी के अंदर से आना है आपको, इससे बाहर नहीं आ सकता। 59A अकाउंटिंग्स में टीचर ये कहते हुए डरते हैं, लेकिन ये, अ, इस टैक्स पेपर में कहते हुए डरते नहीं है। अच्छा यार, अ, he can loss of another person, ये बात तो एक जगह और भी हो गई थी, इसकी कोई एग्जांपल होगी। कोई एक, अ, बंदा दूसरे बंदे का बिजनेस टेक अप कर ले, हाँ बल्कि हाँ इसकी एग्जांपल है। एंड पे आ जाएं जो न्यूमेरिकल्स हम करते हैं उनमें इसकी एग्जांपल है। किधर है एग्जांपल? अम, ये है ना, हाँ शाहिद अफरीदी, एग्जांपल 11, पेज नंबर 305। भाईजान शाहिद अफरीदी has page 305, Shahid Afridi has sustained a loss in business in 2010। Shahid Afridi sold this business to Wasim Akram in 2011। Wasim Akram ने अर्न किया कितना? 40। शाहिद अफरीदी को लॉस कितना आया 10 में? 30 का। ओनर का नाम, बिजनेस किसने खरीद लिया इससे, इसका टैक्स ईयर, इसका नाम, इसका प्रॉफिट। सोच के बताएं वसीम अकरम जो है वो 40 पे टैक्स देगा या वही दुकान है, वही एम्प्लॉइज हैं, वही सामान पड़ा हुआ है, वही लैंड बिल्डिंग है, सब कुछ वही है, ओनर शाहिद अफरीदी की जगह वसीम अकरम हो गया है। तो वसीम अकरम ने कोई कपड़ों की दुकान थी शाहिद अफरीदी की, शाहिद अफरीदी साहब को कहा भाईजान आप जाएं इस दुकान पे आज के ये मेरी है, तो खरीद ली उन्होंने, डील हो गई उनकी। अब वसीम अकरम उस दुकान का ओनर है, दुकान वही, कपड़े वही, सब वही, बंदे वही, सब कुछ वही, इलाका वही, सब वही। क्या वसीम अकरम अपने प्रॉफिट में से शाहिद अफरीदी का पिछले साल का लॉस माइनस कर सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकता, क्योंकि ये किसी और पर्सन का लॉस है, ये किसी और पर्सन का लॉस है भाईजान। पर्सन ही की तो डेफिनेशन लॉ में पड़ी थी, हर इंडिविजुअल अलग अलग है, हर कोई अपने किए का खुद जिम्मेदार है, कंपनी जिम्मेदार नहीं है। पढ़े क्या जवाब है जी? मैंने चालीस माइनस तीस क्यों नहीं वसीम की इनकम निकाली? मैं किस साल का न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहा हूँ? दो हज़ार ग्यारह का। मैं किसके लिए न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहा हूँ? वसीम अकरम के लिए। वसीम अकरम की बला से कि जो, जो शाहिद अफरीदी को कितना नुकसान आया था, हमें इससे क्या? डन। लेकिन अगर इधर ये कहानी होती, father has sustained, example ten, father has sustained a loss in दो हज़ार दस and father passed away and business was transferred to son in दो हज़ार ग्यारह। वही दुकान, वही सब कुछ, वही एम्प्लॉयज, पहले बाप बैठता था, अब बाप के मरने की वजह से बेटा बैठता है। बोलें जी अब क्या अलाउड होगा? जी बिल्कुल अब अलाउड होगा, अब अलाउड, क्योंकि इनहेरिटेंस में मिला है बिजनेस। किसमें मिला है? और नीचे वाली मिसाल में वसीम अकरम और शाहिद अफरीदी, शाहिद अफरीदी का वसीम अकरम से कोई ताल्लुक इस किस्म का इनहेरिटेंस वाला नहीं, लेकिन बाप बेटे का आपस में ताल्लुक है। तो फिर ऐसी सूरत के अंदर क्या होगा? आपको क्लियर हो गया। ओके, इससे मरियम नवाज की अम्मी फौत हुई तो मरियम नवाज बेटी थी, उसको बिजनेस ट्रांसफर हो गया अम्मी का, तो ऐसी सूरत में लॉसेज माइनस करने की इजाज़त होगी। डन, क्योंकि मरियम नवाज की जब अम्मी फौत हुई तो उसको जो बिजनेस मिला किस वजह से मिला? इनहेरिटेंस की वजह से मिला। डन। तो ये पढ़, ये जी सेक्शन हमारा अगला खत्म हुआ, पेज टू एटी फोर। हेडिंग क्या है? Limitations on set off and carry forward of losses. यार एक लिमिटेशन ना एओपी के चैप्टर में भी थी कि पता नहीं पार्टनर एओपी का एओपी पार्टनर का लॉस माइनस कर सकती है नहीं कर सकती। तो ये अगर कभी हेडिंग आ जाए ना सेक्शन 59 ए वाली, limitations on set off and carry forward of losses, तो भाईजान वो वाला भी लिख के आइएगा। इसलिए चैप्टर 12 में भी घर जाके पढ़ लीजिएगा, एक लाइन लिखी हुई है 59 ए की, और 59 ए की दूसरी लाइन आपको इधर पढ़ा रहा हूँ। Got the point? Okay. A person who has succeeded another person in a business. A person से मुराद वसीम अकरम, who has succeeded another person, Shahid. लिख लिया करें यार। अब Wasim who has succeeded Shahid in a business except inheritance. Inheritance की बात नहीं हो रही। A Wasim cannot set off. A Wasim cannot, Wasim तू नहीं माइनस कर सकता। Cannot set off or carry forward the loss of Shahid under section 56, 57, 58, 59 against Wasim income. Wasim तो अपनी इनकम में से शाहिद का लॉस माइनस नहीं कर सकता। लेकिन अगर एक्सेप्ट इनहेरिटेंस का क्या मतलब है? इनहेरिटेंस के केस में लॉस माइनस कर सकते हैं। अच्छा ये, आ, पेज नंबर बता दें इसका कौन सा था, एग्जाम्पल नंबर टेन और, और पेज 305। अच्छा यार, वो मुझे ऐसी पता नहीं जहन में आया था शायद कल जब मैंने बात की थी, थी conditions for filing revise return, तो पन-, चैप्टर 15 में वो दूसरे सफ़े, चैप्टर 15 के अंदर वो पॉइंट सिक्स है, शायद मेरे मुंह से सिक्स ए ना निकला हो, पता नहीं। बहरहाल चैप्टर 15 के अंदर वो पॉइंट नंबर 6 है, conditions for filing revise return. Six A तो वो है ना, जीरो पेनल्टी, 25% पेनल्टी और वो, तो what are the conditions for filing revise return, वो चैप्टर 15 के दूसरे सफ़े के एंड पे पॉइंट सिक्स है। और रिटर्न के साथ टैक्स कितना जमा करवाना है रिवाइज रिटर्न के साथ, वो फिर सिक्स ए है। ओके चलें जी, बस ये दो लाइनें रह गई, दो पॉइंट रह गए हमारे चैप्टर 4 और 5। इसके लिए भाईजान बहुत अटेंटिव चाहिए, ये तकरीबन एक घंटा हमारा इस पे लग जाना है, या 50 मिनट तो कहीं गए नहीं, पॉइंट फोर और 5 पे। उन्हीं एग्जाम्पल्स में वापस आ जाएं जितने दी डंकी। पेज 305, थोड़ी सी टेंशन चाहिए होगी। अगर डेप्रीसिएशन ना होती कितना लॉस होता? पेज 305 एग्जांपल 12, स्क्रीन की तरफ देखना है सिर्फ। अगर डेप्रीसिएशन ना होती तो कितना लॉस होता? कैसे निकाला है आपने? एक बिजनेस की सेल दी हुई है, एक्सपेंसेस में सैलरीज, रिपेयर, रेंट वगैरह पड़ा होगा, और उसके टैक्स वालों की, और क्या दिया हुआ है? लॉस। अगर बिजनेस में बोले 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 डेप्रिसिएशन ना होती तो लॉस कितना होता? 20 का लॉस होता, 70 माइनस 90। अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो कितना लॉस होता? कैसे कैलकुलेटर पकड़ के बताएं, कैसे कैसे किया आप लोगों ने? अगर डेप नहीं नहीं फिगर, जो फिगर अवेलेबल है उन्हीं के बेस पे डिसीजन लेना यार। मैं दोबारा सवाल सुने यार, हद हो गई। अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो कितना लॉस होता? अब मैंने कोई और सवाल पूछा है, सवाल तो वही पूछा है लेकिन डेटा मैंने कोई और दिया आपको। अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो, यार ये बता दिया करो, थोड़ा स्क्रीन ऊपर जा रही है आज, ये ना उसको सही कराओ, ये पेन पहले नीचे नजर आते थे, आपको याद होगा। अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो कितना लॉस होता? कैसे निकाला है?
नहीं होता लॉस।
अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो कितना लॉस होता? भाईजान ऐसे करेंगे ना, minus fifty plus thirty, reverse working करके देखेंगे ना। सवाल तो मैं वही पूछ रहा हूं आपसे, उल्टा चलना पड़ेगा ना यार, मतलब सवाल तो नहीं मैंने बदला, डेटा भी वही है, सब कुछ वही है, लेकिन जो मैंने आपके सामने प्रेजेंट की हैं चीज़ें वो थोड़ी बदल गई हैं। सादा सी बात है यार, इसको क्या इधर इधर दोबारा दोबारा लिख के देख लें, पता नहीं सेल कितनी थी, सेवेंटी, खर्चे कितने आए नाइन्टी, और डेप्रिसिएशन कितनी है थर्टी, नुकसान अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो नुकसान कितना होता ट्वेंटी। अच्छा अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो भी तो सत्तर माइनस नब्बे नुकसान होना था ना, तो नुकसान कितना होता? कैसे निकाला आपने? नेगेटिव फिफ्टी लिखा, कैलकुलेटर लिखें वरना आज फड्डे पड़ने हैं बड़े। मैं कह रहा हूँ ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इस चैप्टर की, ये प्लस माइनस के चक्कर में घूम जाना है वरना आपने। अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो कितना नुकसान होता? नुकसान ओवरऑल कितना है डेप्रिसिएशन की वजह से? थर्टी। खर्चे तो अपना रोल प्ले करते हैं नुकसान में। अगर डेप्रिसिएशन ना होती कितना नुकसान होता? भाई टाइम पे डेप्रिसिएशन ना होती तो कितना नुकसान होता? कैसे निकाला, कैसे निकाला बताएं? माइनस फिफ्टी प्लस ट्वेंटी, देखिए plus thirty, minus fifty plus thirty, तो माइनस फिफ्टी प्लस थर्टी, उल्टा चलने का तरीका यही होता है ना कि जो फिगर्स माइनस हो चुकी हैं उन्हें क्या करके देखो। आप बता दें अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो भी नुकसान तो होता ना, लेकिन फिर नुकसान सिर्फ कितना होता? ट्वेंटी का लॉस होता। नेगेटिव लिख लूं इसके साथ या ट्वेंटी का लॉस लिख लूं, एक ही बात है। डन। तो ट्वेंटी का लॉस आ गया। सोल्यूशन, लॉस कितना आ गया जी? ट्वेंटी का, और डेप्रिसिएशन कितनी? थर्टी। अब लॉस के तोड़ के हमने कितने हिस्से कर दिए? दो। लॉस टोटल कितना स्टिल रहा? फिफ्टी। स्टिल टोटल लॉस कितना है? बीस किसी और वजह से है, शायद रिपेयर, रेंट, ये चीजें बढ़ गई होंगी बिजनेस की, और बाकी जो तीस है वो डेप्रिसिएशन की वजह से है। तो मुझे ये बताएं, ये जो पचास का नेगेटिव है इसमें नब्बे ने भी अपना रोल प्ले किया है, नब्बे के नेगेटिव ने, और पचास के नेगेटिव में थर्टी के नेगेटिव ने भी अपना रोल प्ले किया। मैं कह रहा हूं इग्नोर करके बताएं थर्टी का नेगेटिव तो फिर कितना नुकसान होता? इसके निकालने के दो तरीके, सत्तर माइनस नब्बे भी यही जवाब है, नेगेटिव ट्वेंटी, और माइनस पचास प्लस थर्टी भी जवाब क्या है, नेगेटिव ट्वेंटी। डन। तो अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो कितना नुकसान होता? तो डेप्रिसिएशन के अलावा वाला नुकसान, डेप्रिसिएशन के अलावा वाला, और डेप्रिसिएशन की वजह से, और टोटल लॉस 50। डन। ये वाला लॉस 6 साल तक कैरी फॉरवर्ड होगा, ये इन्फिनिटी तक। डेप्रिसिएशन के लॉस के अंदर एक बेनिफिट अवेलेबल है कि डेप्रिसिएशन का लॉस इन्फिनिटी तक कैरी फॉरवर्ड होगा, यानी जब तक आपके प्रॉफिट्स आते रहें आप माइनस करते रहें, कोई 6 साल बाद डेड करने की ज़रूरत। तो ये लॉस को तोड़ने की वजह पता चली। सवारियों में वो सवारियां अलग कर दें जो मजबूत हैं, हो सकता है ये ज्यादा अरसा जिंदा रहें, लेकिन कुछ सवारियां ऐसी हैं जिन्होंने 6 साल बाद क्या हो जाना है, डेड हो जाना है। बाकी सवारियों को क्या करें, छोड़ दें अपने हाल पे। डन। तो बता दें ये साल कौन सा है, 2000। अगला साल कौन सा आएगा, 11। ये नुकसान अगले साल हम माइनस करने की कोशिश करें ना करें, करें अगले साल माइनस करने की कोशिश। अगले साल की कहानी टीचर की जबानी। अच्छा जी, जी भाईजान, कैलकुलेटर आप थाम लें, आपको बोंगी नहीं मारनी। अगर डेप्रिसिएशन, अभी तो प्रॉफिट आ रहा है, मुझे पता है इस साल प्रॉफिट आ रहा है। अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो कितना प्रॉफिट होता? 10। अगर डेप्रिसिएशन ना होती तो कितना प्रॉफिट आता? रिवर्स चल के देखेंगे, कैलकुलेटर पे लिखना पड़ेगा प्लस। अच्छा ये वाली फिगर कैलकुलेटर पे एज इट इज लिखनी होती है, प्लस 35। और जो उल्टा चल रहे हो तो इस फिगर को क्या करना होता है, ऐड करना होता है, तो उल्टा साइन लगाना होता है। गलत बात की आपने, प्लस 35 प्लस 75,
माइनस माइनस प्लस ही
इस तरह नहीं सोचना ना, बस उल्टा साइन लगाना है। प्लस 35 लिख दिया और इसका साइन नेगेटिव यूज नहीं करना। नेगेटिव तो तब था जब ऊपर से चल रहे थे, हम तो कहां से जा रहे हैं, नीचे से, तो प्लस 35 प्लस 75 इस तरह रखो, सिंपल बात। डन। अच्छा मुझे प्रॉफिट बता दें, अम, इसका एक लफ्ज मैं बोलने लगा हूं, इस लफ्ज से आप एग्री करते हैं 50 रुपए के एतबार से? लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन, क्यों? देखें माइनस हुई है, तो इसका नाम यार बताएं कुछ। एक्सेलेंट, लॉस। तो पिछले सफे पे जाके 50 का नाम तो लिख लें जरा, 50 का नाम बोलें, लॉस। अच्छा बात बड़ी सिंपल है, लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन, तो फिर ये वाला हो गया लॉस बिफोर डेप्रिसिएशन, तो फिर तो वो कम हो जाएगा ना।
अच्छा, लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन से बिफोर डेप्रिसिएशन तक आप कैसे पहुँचे हैं? नेगेटिव 50 लिखे आपने कैलकुलेटर पे और प्लस 30, तो नेगेटिव 20 आ गया। लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन से हम पहुँच गए हैं लॉस बिफोर डेप्रिसिएशन पे, क्या करके? नेगेटिव 50 प्लस 30 करके। और आफ्टर डेप्रिसिएशन इतना आसान सा लफ्ज है, पेपर में कभी आया ना लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन, तो लॉस तक पहुँचे डेप्रिसिएशन माइनस हो गई है, बिफोर तो प्लस करके देख लो। लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन इतना ल्यूसिड केक की तरह का लफ्ज है, loss after depreciation. Before depreciation तो शायद थोड़ी सी ऐसे अजीब सी चीज लगती है, लेकिन लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन इतना आसान लफ्ज है, लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन, समझे? डेप्रिसिएशन के बाद वाला तो फिर माइनस फिफ्टी प्लस प्लस में प्लस ही करना पड़ेगा क्योंकि माइनस हो चुकी हुई है। अच्छा अच्छा भाईजान 35 का नाम बताएँ, 35 का नाम बता दें खुदा के लिए। प्रॉफिट इतना आसान लफ्ज है ये, profit after depreciation, but, uh, for the purpose of consistency, consistency क्योंकि पीछे लॉस पड़ा हुआ है बिफोर डेप्रिसिएशन वाला, तो हमें प्रॉफिट भी चाहिए होगा बिफोर डेप्रिसिएशन वाला। तो हमें प्रॉफिट भी कौन सा चाहिए होगा बोलें? चलें वो, अ, क्या कहते हैं सॉल्व भी कर लेते हैं। रजिस्टर निकालें, रजिस्टर निकालें, साथ साथ सॉल्व कर लें। अच्छा अब जरा आपने फॉर्मेट देखना है जिस साल प्रॉफिट्स आया करेंगे। हम सबसे पहले प्रॉफिट खड़े किया करेंगे लाके, लेकिन भाईजान पिछले साल लॉस कौन सा वाला आ रहा है? ब-, यार आफ्टर वाला तो हमें गिवन था, उसे तो हमने लिफ्ट नहीं कराई, हमने तो सोल्यूशन में कोई और निकाल लिया था, तो रिक्वायरमेंट भी नहीं थी और हमने सोल्यूशन कर लिया था। लेवल हमारा चेक करें। अच्छा तो अब आप मुझे ये बताएँ कि प्रॉफिट कितना आ रहा है पिछले साल, सॉरी प्रॉफिट कितना आ रहा है इस साल का?
थर्टी। प्रॉफिट कितना आ रहा है इस साल का? थर्टी फाइव। ये प्रॉफिट क्या है? अगर पीछे लॉस बिफोर वाला पड़ा हुआ है और इधर प्रॉफिट आफ्टर वाला पड़ा हुआ है तो अजीब सी चीज हो जाएगी। तो मुनासिब क्या है, अगर पीछे लॉस बिफोर डेप्रिसिएशन वाला है तो फिर इधर प्रॉफिट भी, तो प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन तो अजीब सी बात है क्योंकि अकल में भी नहीं ऐसे प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन क्या मतलब, profit after profit after after depreciation minus हो जाएगी। तो बिफोर कैसे निकालें? तो प्रॉफिट आफ्टर डेप्रिसिएशन का मतलब है ये तो प्लस थर्टी फाइव है, again you are suppose to plus, before पे जाने के लिए हमेशा प्लस करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन को हमेशा प्लस करना पड़ेगा। तो बोले थर्टी फाइव तक पहुंचे, डेप्रिसिएशन क्या हो चुकी, क्यों? आफ्टर डेप्रिसिएशन, आफ्टर पीछे क्या रह गया रशीद, आफ्टर डेप्रिसिएशन। तो फिर इसको क्या कर दें, माइनस हो चुकी तो प्लस कर दें। तो मुझे प्रॉफिट भी कौन सा चाहिए, कौन सा वाला, कितना? इस प्रॉफिट में से मैं क्या माइनस करूं? नेगेटिव ट्वेंटी भी तैयार है, नेगेटिव थर्टी भी तैयार है। ट्वेंटी को छह साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, थर्टी को इन्फिनिटी तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। क्या करूं, पहले क्या माइनस करूं? ट्वेंटी माइनस करूं। फॉर्मेट जरा आप बनवाते रहें प्रायोरिटी के एतबार से। लेस क्या करूं, ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस पिछले साल का, लेकिन कौन सा वाला, बिफोर डेप्रिसिएशन वाला, कितना, ट्वेंटी। पहले इसे प्रायोरिटी दूं, इसके बाद पुराने साल की डेप्रिसिएशन बोलें थर्टी, पुराने साल की डेप्रिसिएशन बोलें थर्टी। ये जरा बस को खड़ा करें, बस में तो बड़ी जान है, लोर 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 थर्टी, फिर फिर छोटी सी सवारियां आई। अब क्या लेस करने की कोशिश करें, नहीं नहीं नहीं, brought forward depreciation, brought forward loss minus हो गया है। अब ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन, पुराने साल की डेप्रिसिएशन, और चचू आ, ये हमारा प्रॉफिट है ग्यारह का, इसमें से हमने दस का लॉस माइनस किया है और अब दो हज़ार दस की दस रुपए का नहीं, दो हज़ार दस का, दस रुपए का लॉस दस, दस का, सॉरी, दस के साल का लॉस माइनस किया है और अब दस के साल की डेप्रिसिएशन माइनस करने लगे हैं। तो दस के साल के डेप्रिसिएशन बताएं, डन। अभी सिक्सटी, सिक्सटी के साथ हम क्या बोलेंगे, लोर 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 लोर। अभी भी, अभी भी जगह अवेलेबल है हमारे पास। अब क्या माइनस करें यार, एक्सेलेंट, इस साल की डेप्रिसिएशन। वो क्यों मैं माइनस करूं? वो तो माइनस हुई भी थी। वो क्यों मैं माइनस करूं? वो तो माइनस हुई भी थी। वो तो माइनस की हुई चीज से आपने खुद पंगा लिया था। अब उसको क्या करना पड़ेगा? खुद बंदा बैठा हुआ है, उसको खुद बस से निकाला था, अब उसको खुद लाना पड़ेगा ना। ये तो बेचारा माइनस हुआ हुआ था, तो पहुंचते हुए इसको आपने लिफ्ट नहीं कराई। अब क्या करें? ऐड हुई हुई है ना, तो अब ऐड हुई हुई है, अब इसको लेस करेंगे ना, तो इन द एंड लेस क्या करेंगे? Current year depreciation. Current year कौन सा है? ग्यारह। कितनी? वो हुए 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 हुए, अब इसकी आवाज नहीं निकलनी। लोअर लोअर लोअर, जीरो की टैक्सेबल इनकम है, टैक्सेबल इनकम के मार्क्स होंगे जीरो की टैक्सेबल इनकम, टैक्स भी जीरो, टैक्स तो वैसे मैंने अभी कभी निकाला नहीं क्लास में, बहरहाल टैक्स भी जीरो, और कैरी फॉरवर्ड कर लें डेप्रिसिएशन को, कितनी? सेवेंटी फाइव नहीं भाई, सिक्सटी में से सेवेंटी फाइव माइनस होगा तो फिफ्टीन माइनस नहीं हो सकी ना, तो माइनस कर लें डेप्रिसिएशन। तरतीब बता दें, पहले क्या माइनस करेंगे? पिछले साल का लॉस, फिर पिछले साल की डेप्रिसिएशन, फिर इस साल की डेप्रिसिएशन। ओके, साथ वाले होंगे काश के तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात, और अगर नहीं उतरती तो उसे तो शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पे। <laughs> तो जहाँ अच्छा तेरे सामने आसमां। ओके चलें जी, उधर सिलेबस नहीं खत्म होता, इधर एक एक सवाल को दो दफा करवा रहे हैं। चलें शुरू करें जी, दोबारा इस सवाल को करें। अच्छा भाईजान, आ, ये लॉस क्या है? कितना आसान सा लफ्ज है, <laughs> आफ्टर डेप्रिसिएशन।
ये लॉस क्या है? आफ्टर डेप्रिसिएशन का क्या मतलब है? डेप्रिसिएशन माइनस हो चुकी है, तो इसे क्या करना पड़ेगा? ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा लॉस। अब इस फिगर को पकड़ा माइनस फिफ्टी को, इसमें प्लस किया थर्टी, तो ट्वेंटी का नाम क्या पड़ गया? And what is the loss due to depreciation? Thirty. ये बीस और तीस को अलग अलग कर लिया। अब अगले साल इंशाल्लाह क्या आएंगे? बसें आएंगी। अगर अगले साल बसें आ गई तो इन दोनों सवारियों को बिठाएंगे, पहले बीस की सवारी को, फिर तीस की सवारी को। अच्छा, जब अगला साल आएगा तो अगले साल आपने पैंतीस पे उंगली रखें और पैंतीस पे उंगली रख के एक बड़ा सादा सा <laughs> profit after profit after depreciation, कितना आसान सा लफ्ज़ है, profit after depreciation. After depreciation का क्या मतलब है? माइनस हो चुकी है डेप्रिसिएशन, माइनस हो चुकी है डेप्रिसिएशन। लेकिन प्रॉफिट अगर आफ्टर डेप्रिसिएशन है और ऊपर लॉस बिफोर वाला पड़ा हुआ है तो बेहतर है कि प्रॉफिट को भी। अब आप फॉर्मेट आपका ये हुआ करेगा भाई, आप प्रॉफिट लिया करेंगे बिफोर डेप्रिसिएशन, किस साल का? दो हज़ार ग्यारह का, करंट ईयर का। करंट ईयर का प्रॉफिट आप सबसे पहले लाके पार्क किया करेंगे। अच्छा, प्रॉफिट आफ्टर वाला कितने? थर्टी फाइव, और बिफोर वाला निकालने के लिए क्या करेंगे? सेवेंटी फाइव ऐड कर देंगे। अब ये प्रॉफिट कौन सा आ गया? बिफोर डेप्रिसिएशन। अच्छा, आप एक चीज ऑब्जर्व करें, बिफोर करने के लिए ना हमेशा प्लस ही करनी है डेप्रिसिएशन, चाहे स्टार्टिंग पॉइंट लॉस था चाहे स्टार्टिंग पॉइंट प्रॉफिट था। डेप्रिसिएशन क्योंकि माइनस हो चुकी होती है ना, तो डेप्रिसिएशन दो जो मर्जी सिनेरियो हो, बिफोर को आफ्टर पे पहुंचाने के लिए डेप्रिसिएशन हमेशा बिफोर को आफ्टर पे पहुंचाने, सॉरी आफ्टर को आफ्टर को बिफोर, आ, ये सही बात, आफ्टर को बिफोर पे पहुंचाने के लिए हमेशा डेप्रिसिएशन प्लस करेंगे, आफ्टर को बिफोर पे पहुंचाने के लिए हमेशा डेप्रिसिएशन प्लस करेंगे। अच्छा जी, प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन आ गया जी। इस प्रॉफिट में सब सबसे पहले क्या माइनस करें, पुराना बीस या पुराना तीस? लेस ब्रॉट फॉरवर्ड क्या लॉस कौन सा वाला? बिफोर डेप्रिसिएशन। पुराने वाले का क्या मतलब है? दो हजार दस का कितना लॉस है? अगर फिर भी जगह हो लेस ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन किस साल की, कितनी? थर्टी। अब तो फिगर्स भी याद होगी, थर्टी।
अगर फिर भी जगह हो तो एक चीज ऐड कर चुके हैं उसे भी अब माइनस कर दें। लेस क्या? करंट ईयर डेप्रिसिएशन किस साल की? 11 की कितनी? 75। तो taxable income zero, carry forward depreciation till infinity, उल्ट ये लेटा हुआ एट है, टिल इन्फिनिटी। पेज 283। यार पेज 283 पे पॉइंट फाइव बताएं क्या है? पॉइंट फाइव डेप्रिसिएशन को एंड पे क्यों माइनस करने को कह रहा है हमारा से ज्यादा? अभी जाके देखें, हमने डेप्रिसिएशन को एंड पे माइनस किया ना, जरा नजर मार के आए, हमने डेप्रिसिएशन को सबसे एंड पे माइनस किया, पहले पुराने साल की की फिर इस साल की की, लेकिन depreciation and initial allowance and amortisation, ओए होए, इन तीन चीजों के साथ ये शुरू करना है, तीनों बहनें लग रही हैं हमें। डेप्रिसिएशन, इनिशियल अलाउंस, अमोर्टाइजेशन, यहाँ सैलरीज आ जाए तो हम करेंगे हूँ, तो ये इसका क्या ताल्लुक है? तो डेप्रिसिएशन, अमोर्टाइजेशन, इनिशियल अलाउंस आपको पता है एक ही बरादरी से हैं तीनों, तो इसलिए इन तीनों को आपने कब माइनस किया करना है? एट लास्ट, सबसे आखिर में। Done. The loss due to depreciation, amortization and initial allowance, section 22, 23 and 24, that has not been set off, जो डेप्रिसिएशन माइनस ना हो सके, it shall be set off against the income from business in the following tax year. अगले साल माइनस कर लो, उससे अगले साल माइनस कर लो, until completely. इसका क्या मतलब है? कब तक माइनस करो? 6 साल तक या जब तक मर्जी? जब तक मर्जी माइनस करो। ओके, अगली लाइन में बाद में पढ़ता हूँ, तो ये वाली लाइन और नीचे वाली लाइन निकाले न्यूमेरिकल इसका, पेज नंबर 292। अच्छा जी, ये 6 सालों के लॉसेस का न्यूमेरिकल है, पेज 292। यार ये क्या मतलब है? Assessments completed, assessments under audit. Sir हमने तो असेसमेंट का चैप्टर ही नहीं पढ़ा, लेकिन क्या लग रहा है आपको? Assessments completed, assessments under audit, वो असेसमेंट्स मुकम्मल हो चुकी हैं, ये ऑडिट हो रहा है, इनमें चेंजेस हो सकती हैं। डन। अच्छा, दो हज़ार दो का लॉस कितने फॉर द ईयर? बोले दो लाख लॉस है। ये लॉस क्या है? ये डेप्रिसिएशन को ना अनएब्जॉर्ब कहते हैं, इस चक्कर में ना पड़े। डेप्रिसिएशन को अनएब्जॉर्ब कहते हैं, छोड़ें। बट डेप्रिसिएशन के साथ कभी अनएब्जॉर्ब लिखा हुआ तो लफ्ज इग्नोर कर दीजिएगा, ये आपको ऐसे ही कंफ्यूज करेगा लफ्ज। अच्छा जी, what is the loss for the year after depreciation? This is, this is, this is, this is, इसको कैरी फॉरवर्ड करना हमारी नीयत है क्योंकि लॉसेज ही आई जा रहे हैं, सारे सालों में लॉस आया, इसलिए इसको कैरी फॉरवर्ड करना हमारा प्रॉब्लम है। इसलिए कैरी फॉरवर्ड क्यों लिखा है इसके साथ? क्योंकि अब माइनस तो हो नहीं सका, तो इसलिए करते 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 इसको हर साल कैरी फॉरवर्ड ही करते रहेंगे ना। लेकिन बता दें फॉर द ईयर दो हज़ार दो कितना लॉस था? दो लाख। फॉर द ईयर दो हज़ार तीन तीस हजार का लॉस था। ये लॉस फॉर द ईयर ऊपर लिखा हुआ है बड़ा बड़ा करके, ये फॉर द ईयर है। कैरी फॉरवर्ड का लॉस क्यों इसके साथ लिख रहे हैं, क्यों नहीं करते रहेंगे? तो ये हर साल का अपना अपना लॉस है। डन। अच्छा, ये लॉस क्या है? आफ्टर डेप्रिसिएशन, और साइड पे, साइड पे क्या पड़ी हुई है? अब सोचें लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन यानी इसका डेप्रिसिएशन माइनस हो चुकी हुई है, माइनस हो चुकी, कितना आसान सा लफ्ज है, loss after depreciation, loss after depreciation, तो इसका डेप्रिसिएशन क्या हो चुकी है? माइनस हो चुकी है। आ, ये मुझे, आ, ये जो लफ्ज है ना लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन, ये पढ़ के बिल्कुल फील हो रहा है लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन का लफ्ज पढ़ के मुझे फी आ जाए भाई, लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन का लफ्ज पढ़ के मुझे फील हो रहा है कि ये नेगेटिव पचास जैसी कोई चीज है। जी भाईजान, लॉस आफ्टर डेप्रिसिएशन। तो अब आंखें बंद करके सोचें, जो भी कोई, अ, डेप्रिसिएशन होगी वो तो लॉस तक पहुंचते हुए फिर loss after, loss after depreciation, तो इस लॉस से तो मुझे डेप्रिसिएशन माइनस हो जाएगी, तो माइनस हुई हुई चीज को कैसे सही करें? ऐड करके। तो कैलकुलेटर पे लिखें minus two hundred, minus two hundred तो लिखना है ना, ये देखें ना माइनस फिफ्टी जैसे लिखा था, माइनस टू हंड्रेड और प्लस फाइव, ये क्या बन जाएगा? बोलें ये क्या बन जाएगा? नया कॉलम डालने की इजाजत है? हाँ जी, बता दीजिए कितना लॉस आ गया। नेगेटिव लिखें पॉजिटिव लिखें, वो आपकी मर्जी है, उससे फर्क नहीं पड़ता, बस ऊपर लॉस का लॉस मैंने लिख दिया, नेगेटिव ही है ये। अगला सारा फिल, फिल कर लें, अगले सारे साल फिल कर लें।
नेगेटिव थर्टी प्लस फाइव कितना?
Twenty five. Twenty
Negative twenty plus ten,
Ten. Five.
negative ten plus five,
Five.
negative ten plus five.
Five.
ये गरम अंडे मेरी तरफ से नहीं खाए इस सीजन में, वैसे टाइम ही नहीं मिला आप लोगों ने, मैंने भी नहीं खाए। टाइम, ये टाइम ही नहीं मिलता, क्या करें अब अंडे चीले में। ओके डन, आगे चलें जी। प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन, कॉलम डालें तीसरा, हेडिंग दें कोई।
Profit after नहीं, ये पहले ही इसमें डेप्रिसिएशन।
कभी मिल्क शेक आपको मिल जाए ना जिंदगी में, तो आप ये ना कीजिएगा उसमें से केले, चीनी और दूध अलग करने बैठ जाएं, खुदा के लिए उसको पी लीजिएगा। और जो दीवाने कह रहे थे ना कॉलम डालें, उन्होंने कॉलम का फिर चार डालना है। वो प्रॉफिट पहले ही बिफोर डेप्रिसिएशन है। मरहबा मरहबा जी आया नु, तुसी पहले ही बिफोर हो। हम दीवाने चेक करने लगे आफ्टर होता तो कितना होता, जो पहले ही बिफोर है। तो ये प्रॉफिट क्या है? पहले ही बिफोर है। इसी, इसी को देख के शायर ने कहा दुनिया में जन्नत के मजे। तो ये तो दुनिया जन्नत, ये तो ऑलरेडी बिफोर है। अच्छा, अब मेरे ख्याल से आफ्टर आफ्टर वाला कॉलम डालने की जरूरत कोई नहीं है, क्योंकि ये पहले ही प्रॉफिट क्या है, बिफोर है। और ये कॉलम जो है वो मैं ऑब्वियसली काट दूंगा क्योंकि ये मेरे किसी काम का नहीं है। मुझे प्रॉफिट मैंने किन से खेलना है, बिफोर वाली चीजों से खेलना है या आफ्टर वाली चीजों से? बिफोर वाली चीजों से। मुझे प्रॉफिट्स भी कौन से चाहिए? बिफोर वाले। और मुझे लॉसेस भी कौन से चाहिए? बिफोर वाले। ठीक है जी। अच्छा, आप बता दें जी 2007 में शुक्र है प्रॉफिट आ गया। अभी फॉर्मेट आपने क्या देखा था? फॉर्मेट मैं आपको जरा रिवाइज कराऊं। फॉर्मेट आपने देखा था 2007 के प्रॉफिट में से आप सबसे पहले लॉस माइनस करेंगे और लॉसेस माइनस करते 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 इसमें तो ये सारे लॉसेस हम माइनस करने की कोशिश करेंगे ना, और फिर ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे, और फिर यही, यही फॉर्मेट पड़ा है अभी, जरा सोच के फॉर्मेट रिवाइज कराएं। इस प्रॉफिट को किसमें इस्तेमाल करेंगे? ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस माइनस करने में। सारे सारे ये डेप्रिसिएशन माइनस करने की टेंशन नहीं लेंगे। इस प्रॉफिट को कहां इस्तेमाल करेंगे?
प्रॉफिट को कहां इस्तेमाल किया था? ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस माइनस करने के लिए। प्रॉफिट को कहां इस्तेमाल करेंगे? ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस माइनस करने के लिए। अगर हो गए तो ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन माइनस करने के लिए, अगर हो गई तो करंट ईयर डेप्रिसिएशन माइनस करने के लिए। दोबारा दोबारा बोलें, प्रॉफिट्स को कहां इस्तेमाल करेंगे? ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस माइनस करने के लिए, फिर ब्रॉट फॉरवर्ड और फिर तो प्रॉफिट्स को कहां इस्तेमाल करेंगे? ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस माइनस करने के लिए सारे, और फिर ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन माइनस करने के लिए, और अगर फिर भी प्रॉफिट बच गए तो फ्यूचर के ना, फ्यूचर की टेंशन क्यों ले रहे हो? हाँ तो वो तो अभी साल ही नहीं आया। और फिर करंट ईयर की डेप्रिसिएशन माइनस करने के लिए। क्लियर हो गया? समझ आ गई बात? चलिए, मतलब होता है जल्दी से रजिस्टर निकाल लें, आप समझ रहे होते हैं भाग भागी। हाँ जी, टैक्स ईयर बताएं जी पहला 2000। आ, भाई जिस साल से प्रॉफिट आए हैं तब से न्यूमेरिकल सॉल्व करना शुरू करेंगे हम। रिक्वायरमेंट भी यही है। टैक्सेबल इनकम फॉर 2009, तो 2009 की मांगी है लेकिन 7 से शुरू करेंगे। 2007 जिस साल प्रॉफिट आया। यार फॉर्मेट किसी को आता हो भी मैंने करवाया था, मुझे प्रॉफिट चाहिए होता है भाई। ये अबू बकर कई दफा मैंने देखा कि ये यहाँ से लेके यहाँ तक आप कवर कर रहे होते हैं, उधर कुछ लिखा नहीं होता, मैं इधर खड़ा होता हूँ, मैं नहीं नजर आ रहा होता, भाई यहाँ तक नजर आ रहा होता। अच्छा प्रॉफिट है ना, सही मसला बताया ना मैंने, सही बात सही है ना। प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन कौन सा साल? 2007। तो प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन 2007, बोलें जी कितने? 30 का प्रॉफिट है। इधर देखें, ये सारी सवारियां आपस में चहमगोइयां कर रही थी, अल्लाह करे 2007 में बस आ जाए। तो 2007 में बस आई और सबसे पहले पुराना लॉस कितना है? 195 का। जब 30 ने 195 को आते देखा तो आवाज इसकी इतनी आहिस्ता हो गई, lower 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 lower, less brought forward loss before depreciation, loss of the earliest year shall be set off first. कोई लाइन पढ़ी थी कल हमने, loss of the earliest year shall be set off first. या आपने इंट्रो की क्लास में फाइफो पढ़ा हुआ है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो सबसे पुराना लॉस है वो पहले माइनस करने की कोशिश करें। सबसे पहला पुराना लॉस कौन सा माइनस करने की कोशिश करें? 2000, अगर माइनस हो गया तो फिर 2003 का। लेकिन आपको पता है माशाल्लाह 2002 का लॉस नहीं लॉस आए, आप बता दें आगे न्यूमेरिकल चलाऊं या फिर और कोई लॉसेस माइनस ना करूं, तो बताएं सात के प्रॉफिट को जिसके साथ मैंने करंट ईयर लिखा है ब्रैकेट में, किसमें इस्तेमाल करना चाहिए सबसे पुराना लॉस माइनस करने के लिए? डिप्रेशन की टेंशन ना लें, वो तो इन्फिनिटी तक चलनी है। सबसे पहले पुराना लॉस माइनस करें, अगर नहीं हो सका तो बस फिर स्टोरी खत्म कर दें। टैक्सेबल इनकम जीरो। यार बस स्टैंड काफी बड़ा बनना चाहिए अब, क्योंकि सवारियां बहुत ज्यादा हैं। तो अब एक बड़ा सा बस स्टैंड आपके सामने आने लगा है। बस स्टैंड पे सवारियां खड़ी कर दें, इनको कैरी फॉरवर्ड कर लेते हैं। अब आप मुझे बता दें कि लॉस, ये कैच करते रहो जब तक सही मार्क करना आ जाए। लॉस बिफोर डेप्रिसिएशन जो माइनस करना था लेकिन नहीं कर सके, 195 खुद भी, खुद भी इसके 6 साल पूरे नहीं हुए, मैं भी गिनवा दूंगा। 195 को भी कैरी फॉरवर्ड कर लें, लेकिन उसमें से कितना 30 तो, तो कितना 2002 का कितना लॉस माइनस करना था, कितना हुआ, कितना कैरी फॉरवर्ड 165। 2003 का कितना लॉस पड़ा है 25। एक दफा मैं आया हूं 10 5 और 5 को भी इकट्ठे ही उठा के ले जाऊं। अच्छा जी, 25 10 5 5, लेकिन अलग अलग रिकॉर्ड रखें। 25 10 5 5, ये किस साल का लॉस है? 2004 का, ये 2005 का, ये 2006 का लॉस है। इनको अलग अलग गोलियां देके हमने सुलाया हुआ है कि तो बस आ गई इंशाल्लाह तुम्हें उठा लेंगे। इसको हमने उठाया था 195 को, लेकिन इसमें से भी कुछ सवारियां बैठी, बाकियों को जाके हमने कहा भाईजान अभी रेस्ट करो। ये, ये क्या है हमारा बस स्टैंड है, यहाँ सवारियां खड़ी हुई इंतजार कर रही हैं कि अगले साल बसा आएगा 2008 के अंदर। जी अब क्या है ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन, बोलें तो ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन, ये मैं माइनस कर रहा हूं या बस स्टैंड पे खड़ी कर रहा हूं? अगर ऊपर प्रॉफिट बड़ा होता तो फिर मैं ऊपर ही माइनस कर देता, लेकिन अभी इन्हें नीचे खड़ा कर रहा हूं बस स्टैंड पे। 5 5 10 5 5 का ईयर वाइज ब्रेकअप जरूरी नहीं है। डेप्रिसिएशन में क्यों नहीं ईयर वाइज ब्रेकअप जरूरी? डेप्रिसिएशन में इसलिए ईयर वाइज ब्रेकअप जरूरी नहीं है कि इसको इन्फिनिटी तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। कितना? 5 5 10 5 5। वैसे करंट ईयर की इधर नीचे अलग से लिखने की जरूरत नहीं है, लिखनी है लिखने में कोई मसला नहीं। कितनी? 30। ये पुरानी डेप्रिसिएशनें आ गई, ये पुरानी डेप्रिसिएशनें आ गई। और अब कौन सी डेप्रिसिएशन? करंट ईयर की।
करंट ईयर के डेप्रिसिएशन टेन, फ्यूचर का ना सोचें, करंट ईयर के डेप्रिसिएशन, फ्यूचर तो अभी आया ही नहीं, हमें इल्हाम भी नहीं फ्यूचर में क्या होना है, हम तो अभी दो हज़ार सात में खड़े कैलकुलेशन कर रहे हैं ना, तो करंट ईयर डेप्रिसिएशन टेन। इन तीनों को मुझे याद है थोड़ी देर पहले मैंने फॉर्मेट में यहां करके डाला था अभी पिछले सवाल में, ताकि ये सारे माइनस हो जाए, लेकिन अभी ये माइनस नहीं हो सके, इन्हें इसलिए ब्लू मार्कर से हमने क्या कर दिया, कैरी फॉरवर्ड कर दिया। अब अगले साल की बस की नजर किन पे होगी? शुक्र है इस तरतीब पे होगी। अब हमने तरतीब भी दे दी है चीजों को। पिछले अगले साल जो बस आएगी उसकी नजर किन पे होगी? इन सब के ऊपर होगी। डन। तो इसमें करना शुरू करें। इसमें वैसे अलग से डेप्रिसिएशन ना लिखें, छोड़ें पर यार, अलग से डेप्रिसिएशन ना लिखें। अगर ऊपर माइनस करें तो अलग से लिख दें, अभी अलग से लिखने की जरूरत नहीं है। इसी तरह करते हैं चालीस वक्त के ब्रॉट, हाँ कैरी फॉरवर्ड कर लो, सही कह रहे हो, कैरी फॉरवर्ड कर लो, फिर अगले साल ब्रॉट फॉरवर्ड लिखेंगे इसके साथ, कैरी फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन और कैरी फॉरवर्ड लॉसेस। चलें जी, अगला साल अब आएगा तो अगले साल भी फॉर्मेट वही होगा। जरा फॉर्मेट रिवाइज करा दें, क्या है? प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन चाहिए होते हैं, किस साल का, उसमें से माइनस क्या करना होता है? लॉस बिफोर डेप्रिसिएशन, किस साल का, पिछले सारे सालों का। अगर प्रॉफिट बच जाए तो क्या माइनस करना होता है? डेप्रिसिएशन पुराने सालों की ब्रॉट फॉरवर्ड। अगर फिर भी प्रॉफिट बच जाए तो डेप्रिसिएशन किस साल की। ये छोटा सा न्यूमेरिकल अभी हमने थोड़ी देर पहले किया था। ओके, अब किस साल में आ जाए जी? टैक्स ईयर दो हज़ार आठ। टैक्स ईयर दो हज़ार आठ के अंदर मुझे बताएं कि प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन, ओ ओहो बसी, प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन कितना? टेन। हल्की सी आवाज माइन्यूट सी सुने आ रही है, लोर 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 जाने भाई जान, भाई भाई आपने लो, लोर जाना है, लो लो तो, ये आ गए, हाँ जाना है, बिठाओ, लोर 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 लेस फुड़क के बाद ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन नहीं, डेप्रिसिएशन को तो ऊपर माइनस करना ही नहीं। सबसे पहले अब तरतीब तो हमने शुक्र है पहले दे दी हुई है, अब क्या माइनस करें? ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस कौन सा वाला? बिफोर डेप्रिसिएशन वाला, किस साल का? करंट ईयर का, प्रीवियस ईयर का, दो हज़ार दो का कितना? One sixty five, taxable income zero.
2002 का लॉस अगले छह साल तक माइनस हो सकता है। तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। आठ आखिरी साल था जब तक 2002 का लॉस माइनस हो सकता था। अब 2002 का लॉस माइनस नौ में नहीं हो सकता। तो 2002 का लॉस हमने सात में क्यों कैरी फॉरवर्ड किया था?
पाँच साल गुजरे हुए
दो का लॉस दो को गिने बगैर गिनना है। दो का लॉस अगले छह साल कैरी फॉरवर्ड होगा। तो दो को इग्नोर करें। तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। दो का लॉस किस साल तक माइनस हो सकता है? आठ तक माइनस हो सकता है। चलें जी, आठ तक माइनस करने की कोशिश की, नहीं हुआ। तो अब इसका जनाजा उठा दें। रेड मार्कर, डेड लॉस किस साल का? ये पेपर में मैंने कहा था निकालना नहीं है, इसके मार्क्स नहीं होते, समझने के लिए लिख रहा हूं। डेड लॉस 155। अच्छा, बस स्टैंड पे कुछ सवारियों को करें, ये 25 परेशान हो गए यार अगले साल कोई बस आ जाए वरना मैं भी मर जाना। कैरी फॉरवर्ड, इनको तो कैरी फॉरवर्ड करें नॉर्मल तरीके से, इनकी तो टेंशन ना लें, क्योंकि ये जो तीन वाला है ना, तीन वाला तो अगले छह साल में चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, तीन वाला तो नौ में भी माइनस हो सकता है, कोई परेशानी वाली बात नहीं। तो इसको बस स्टैंड पे खड़ा रखें। किन किन को? अगेन अगेन हेडिंग क्या दूं? वही वही कैरी फॉरवर्ड कर लें। किन लॉसेस को? बिफोर डेप्रिसिएशन वाले। कौन से? 2000 कितने? 10, 5, 5। अच्छा आप बताएं कैरी फॉरवर्ड और क्या करना है? डेप्रिसिएशन। पुरानी बताएं, पुरानी 40, ये सारे सालों की है पुरानी, इसमें इस साल की भी डाल दें, इसमें ब्रॉट फॉरवर्ड भी डाल दें और करंट ईयर वाली भी डाल दें। तो जवाब क्या आ गया जी? ये कितनी है? 30, तो जवाब 70 को कैरी फॉरवर्ड कर लें। ये किस साल की डेप्रिसिएशन है? 30 हमारे साल की। भाईजान फैसल मूवर आ गई। ओए हो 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 हो। पिकअप शिकअप सब फारग, ये जहाज टाइप बस आई है। ओ लोर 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 भाई, हर बंदे को लोर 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 जाना, लोर जाना भाईजान, लोर जाना भाई।
बड़ा लेवल है बस का। बस ने जरा एक नजर मार लेती है पहले सवारियों पे, जितनी सवारियां खड़ी हैं ना उसके मुताबिक पे। अल्लाह और, और आ जाओ भाईजान मेरी गाड़ी, बैठो बैठो भाईजान, कोई नहीं, रास्ते से नहीं रोकांगे। टैक्सी 2009, बोले बोले बोले, नहीं, उससे पहले ही बता दिया करें भाईजान मैंने नमाज के लिए रुकना है, वरना किसी और बस पे मैं चला जाऊंगा। प्रॉफिट बोले बोले बोले, बिफोर डेप्रिसिएशन। अच्छा जी, प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन किस साल का भाईजान? 2009 का। कितना है? 2, इसमें से माइनस करें 2002 का लॉस, वो तो पिछले साल ही डेड हो चुका हुआ है। इसमें से क्या माइनस करें? नहीं नहीं, पहले फिक्रा लिखवाएं। ये फिक्रा मैंने 3 दफा लिख चुका हूं। आप पहले क्या माइनस किया करें? ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस, कौन सा वाला? बिफोर डेप्रिसिएशन वाला। 9 में तो मेरे ख्याल से 3 का ही हो सकता है, 9 में 2 का नहीं माइनस हो सकता, 3 वाला तो 9 में हो सकता है ना। 3 से आगे गिने, 4 5 6 7 8 9, तो 9 में खड़े हुए किस साल का लॉस माइनस हो सकता है? 3 का। करें माइनस 20, जगह है, ले आओ भी, ले आओ ले आओ ले आओ ले आओ। इसने आवाज मारी, ओ चल चल चलिए छेती छेती तू भी, ओ थल्ले वाला बोले, ओ मैंने भी उठाओ, ले जा यार मैं बहुत थकिया था, जल्दी छेती छेती। 25, जल्दी में एक सवा-, पूछ सवारियां रह गई थी। अरे जल्दी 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 भाईजान, बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। ये बोला मैं, मैं भी चलना, चल चल रशीद आज मजे आ, सारे इकट्ठे चलिए। दर्शन बोली यार मैनू भी ले जाओ, मैं इत्थे नहीं बहना, तो मुझे भी ले जाएं, एडप्शन को भी ले जाएं, लेकिन एक सब कर लें
One seventy five.
170। अब आप लेस कर लें ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन कितनी?
Seventy.
70। अब कितनी जगह बची?
One zero.
अभी भी जगह है। अब क्या माइनस करें?
Current year
तो मेरे ख्याल से कुछ बच्चे कहते हैं आखिरी साल करने के बाद समझ आया हो क्या रहा था, क्योंकि इस साल लॉसेस माइनस हो रहे हैं ना, करंट ईयर डेप्रिसिएशन। तो करंट ईयर डेप्रिसिएशन बोले
Eighty
20,
five.
85 टैक्सेबल इनकम। यार मुझे तो लगता है ईद आ गई है, सारा बस स्टैंड खाली हो गया, सारे अपने घरों में हैं। बस स्टैंड पे आप गए, कोई सवारी नहीं थी, सिक्योरिटी गार्ड भी नहीं था, सब खत्म, सारे आराम से। ये मोटरवे पर रवाना होगी बस, सवारियों को घरों में छोड़ देगी, खत्म, खाली पड़े हैं बस स्टैंड। फिर ऐसे हाथ सफ़े के नीचे हाथ लगाएं या डबल लाइन के नीचे हाथ लगाएं, खाली पड़े हैं बस स्टैंड, खाली बस स्टैंड। कहाँ गई बहारें? बहारें बैठ गई सारी बसों में। टैक्स तो रिक्वायरमेंट नहीं है। काश के तेरे अच्छा चलो भाई इधर लाओ। इस प्रॉफिट को किसमें इस्तेमाल करना है? Brought forward loss before depreciation को माइनस करने में। अगर हो जाए तो ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन माइनस करने में, अगर वो भी हो जाए तो करंट ईयर डेप्रिसिएशन, और अगर ना हो सके तो ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस को कैरी फॉरवर्ड कर लें, लॉसेस को कैरी फॉरवर्ड कर लें और डेप्रिसिएशन को भी कैरी फॉरवर्ड कर लें। अच्छा जी, ये पढ़ें point four, page 283। The loss due to depreciation, the loss due to amortization and loss due to initial allowance that has not been set off. It shall be set off against income from business in the following year. इसको अगले साल बिजनेस में से माइनस करें and so on only until completely. The amount not set off shall be added in the relevant amount in following year. The amount not set off shall be added in the relevant depreciation of the next year. The amount not set off shall be added in the relevant, relevant मिलती जुलती amount depreciation in the next year. The amount not set off shall be added, ये भी ऐड ही हो रहा है, सत्तर और बीस ओवरऑल नेगेटिव 90 हो रहा है। तो जो माइनस नहीं हो सकी डेप्रिसिएशन उसे क्या करें अगले साल, और अगले साल कैरी फॉरवर्ड करके वही जो आप सेल्स टैक्स में करते थे, अ, पुराने इनपुट के साथ ब्रॉट फॉरवर्ड इनपुट जमा कर देते थे, तो इधर भी वही करना है, पुरानी डेप्रिसिएशन के साथ नई वाली डेप्रिसिएशन जमा कर देनी है और उनको चलाते रहना है अनटिल कंप्लीटली सेट ऑफ।
उसमें ये कॉन्सेप्ट नहीं है। अच्छा जी, अच्छा अभी कॉन्सेप्ट है, उस पर चार पाँच मिनट देने पड़ेंगे, अटेंटिव रहिएगा। अगले सफ़े पे एक सवाल है, ये कौन सा साल है यार? करंट ईयर, और ये पिछला साल है। डन डन डन। ये प्रॉफिट कौन सा है? शुक्र है, कुछ करने की जरूरत पहले ही क्या है? बिफोर। हमें करंट ईयर का प्रॉफिट कौन सा चाहिए होता है? बिफोर। इधर लूज ना करो इंटरेस्ट, इधर देखो, ये, ये प्रॉफिट पहले ही कौन सा है? बिफोर। ये क्या है? डेप्रीसिएशन। ये लॉस कौन सा है? शुक्र है पहले ही, तो शुक्र शुक्र हमने लिख लिया क्योंकि कुछ करने की जरूरत, कोई भी आफ्टर पहले ही क्या है? बिफोर। और ये क्या है? टैक्स डेप्रीसिएशन, अनएब्जॉर्ब्ड, इसका लफ्ज लिखा हुआ हमारी क्लास, इसको छोड़ें। क्या <clears throat> तरीका होगा सॉल्व करने का? हम पहले क्या लिखेंगे बोलें, साथ साथ मत देखें सोल्यूशन की तरफ, मैं सोल्यूशन जो मैं कर रहा हूँ उसकी तरफ देखें, बस रेड मार्कर की तरफ देखें। प्रॉफिट कितने हैं जी बिफोर डेप्रिसिएशन?
Twenty six.
20। इसको किस में इस्तेमाल करें? बोलें बोलें बोलें, करंट ईयर के 2015 के प्रॉफिट को किस में इस्तेमाल करें? ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस कौन सा वाला, किस साल का? 2014 का, कितना? 15। ये वाला 26 और 15 मैंने उठा लिया। अच्छा जी, क्या जवाब आया? 11। अब क्या माइनस करने हैं? ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन। अब क्या माइनस करने हैं? ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन या करंट ईयर डेप्रिसिएशन। अब क्या माइनस करना है? ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन या current year depreciation? Brought forward depreciation. यार ये ना अमीरों के लिए रूल डिफरेंट है थोड़ा। ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन माइनस करने में ना अमीरों के लिए ज़रा रूल डिफरेंट है। लोअर ऑफ, सिर्फ ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन में।
इसमें नहीं लोअर ऑफ, सिर्फ इसमें लोअर ऑफ, इसमें नहीं लोअर ऑफ, सिर्फ इसमें लोअर ऑफ। जैसे सेल्स टैक्स न्यूमेरिकल होते थे तो मशीन के में लोअर ऑफ नहीं करते थे, बाकी में लोअर ऑफ करते थे। इसमें लोअर ऑफ, इसमें लोअर ऑफ, इसमें लोअर ऑफ। तो ये लोअर ऑफ वाला रूल किन के लिए? अमीरों के लिए, अमीरों के लिए, अमी-, अमीर लोगों के लिए। अमीर लोग कौन है वो मैं बताता हूँ, अमीर लोग कौन है वो मैं बताता हूँ, जिनकी मिलियंस में इनकम हो। हम तो रुपीस वाले सवालों से खेल रहे थे। अच्छा, अमीरों के लिए ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन क्या होगी? लोअर ऑफ एक्चुअल कितनी है? एक्चुअल बोले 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 बोले, और 90% ऑफ आउटपुट, हद हो गई यार, 90% आउटपुट कहाँ से आ गया? हम सेल्स टैक्स पढ़े हैं। 90% ऑफ आउटपुट नहीं, 50% ऑफ 11, जो आपको नजर आ रहा है सामने, 50% ऑफ 11। What is 50% of 11? What is lower? कितना माइनस करने को दिल चाह रहा था? 8। कितना माइनस हुआ? कितना कैरी फॉरवर्ड कर लें? कितना? 2.8 माइनस 5.5 कितना आया? 8 माइनस 5.5, 2.5। कितना माइनस करने को दिल चाह रहा था? 8। कितना माइनस हुआ? कितना नहीं हुआ? 2.5 को बोलें क्या कर लें? कैरी फॉरवर्ड कर लें। अच्छा, जवाब क्या आ गया? <clears throat>
5.5।
5.5। अच्छा, आप बता दें 11 माइनस 5.5, 5.5। अब क्या माइनस करें फॉर्मेट में? अब क्या माइनस करें? इसमें लोअर ऑफ का चक्कर है या कोई नहीं? ये पूरी माइनस कर सकते हैं। बोलें लेस करंट ईयर कितनी? 4। क्या जवाब आ गया? 1.5 इज पे टैक्सेबल इनकम, 1.5 इज टैक्सेबल इनकम। तो इधर आप देखें जरा सोल्यूशन। भाईजान ये पुरानी चीज पूरी माइनस कर दूं, करंट ईयर की डेप्रिसिएशन भी पुरानी चीज पूरी माइनस कर दूं, ये स्काई ब्लू में नई चीज, कौन सी डेप्रिसिएशन? ब्रॉट फॉरवर्ड। कैसे करके माइनस करनी? लोअर ऑफ करके। डन। तो बोलें करंट ईयर डेप्रिसिएशन उसी तरह माइनस करनी, पुराने साल का लॉस उसी तरह माइनस करना, सिर्फ ये वाली फिगर क्या करनी है? लोअर ऑफ करके माइनस करनी है। तो सिर्फ ना ऐसे इतना सा ये कर ले, ये नया है, ये नई चीज है, अगर हाईलाइटर नहीं है आपके पास।
किसको लोअर ऑफ वाले टेस्ट से गुजारने हैं? किसको लोअर ऑफ वाले टेस्ट से गुजारने हैं? लॉसेस लॉसेस बिफोर डेप्रिसिएशन को ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन। और इस सवाल में इतने, अ, बिफोर आफ्टर के चक्कर में हमें पढ़ना क्यों नहीं पड़ा? क्योंकि ऑलरेडी सारी चीजें क्या थी बिफोर, तो बिफोर आफ्टर के चक्कर में तो इसमें पढ़ना ही नहीं पड़ा ना, वो वाला टाइम तो हमारा सेव हो गया जी। ओवर। अ, बस ठीक है, होमवर्क में यही सवाल कर लीजिएगा।